हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट सेक्शन और वो है पेनाल्टी से रिलेटेड। ऐसी पेनाल्टी का ये सेक्शन जिससे हम अपनी लाइफ में हर एक प्रैक्टिशनर अपनी लाइफ से में दो चार तो होता ही है इस तरह की एंट्रीज से या इस तरह की प्रॉब्लम से। हमें ये समझना जरूरी है कि ये जो सेक्शन, सेक्शन 271 AAD लाया गया है वो क्या लाया गया है कि अगर कोई पर्सन पाया जाता है फॉल्स एंट्री करने के लिए, फॉल्स एंट्री करने या किसी एंट्री को हटाने में जिससे, जिससे कि टैक्स का इवेजन किया जा सके, उस केस में कहा गया कि ऐसे पर्सन के ऊपर जितना उसने इस एंट्री को ओमिट या इस फॉल्स एंट्री को किया है ताकि टैक्स इवेजन हो सके, उस वैल्यू के बराबर की पेनाल्टी इंपोज की जाएगी। ओके, यानी अगर कोई बंदा 10 लाख रुपए की एक फॉल्स एंट्री करता है या किसी एंट्री को ओमिट करता है तो उसके ऊपर उस एंट्री के बराबर की वैल्यू का पेनाल्टी इंपोज किया जाएगा। This is all about your section 271 AAD। इस सेक्शन ने कहा कि ये फॉल्स एंट्री का क्या मतलब है, हमें तो ये भी पता चलना जरूरी नहीं कि फॉल्स एंट्री का मतलब क्या है। फॉल्स एंट्री को तीन तरह से यहां पर डिफाइन किया गया है। पहला, द फर्स्ट वन, कि अगर कोई बंदा फॉल्स डॉक्यूमेंट को अनेक्स करता है या फॉल्स डॉक्यूमेंट को अनेक्स कर, अ, इंसर्ट करता है या फॉल्स डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करके लगाता है। फॉल्स डॉक्यूमेंट का मतलब ऐसा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जिससे वो उस एंट्रीज को करने का बेनिफिट ले लेता है टैक्स इवेजन में, जैसे कि फॉल्स इनवॉइस नंबर वन था। नंबर टू करता है कि कोई भी सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज को रिसीट करना किसी ऐसे बंदे से जो एग्जिस्ट करता ही नहीं है। ओके, पहला मैंने बताया कोई भी फॉल्स डॉक्यूमेंट को बनाना, दूसरा जैसे कि फॉल्स इनवॉइस, दूसरा किसी ऐसे पर्सन से गुड्स और सर्विसेज की सप्लाई लेना या देने का एंट्री करना जैसा कि पर्सन एग्जिस्ट करता ही नहीं। मैंने कोई एंट्री की किसी पर्सन को सामान बेचने की, लेकिन वो पर्सन एग्जिस्ट करता ही नहीं एक्चुअली, तो उस केस में, या किसी से मैंने माल अपने आप को खरीदते हुए दिखाया कि मैंने परचेज किया है but the seller doesn't exist at all, तो वो फॉल्स एंट्री कहलाएगी। Number two. Number three and the last one क्या है वो ये कहता है कि अगर आपने सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज रिसीट ही नहीं की, लेकिन आपने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में दिखाई है, आपने सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज दी ही नहीं, लेकिन आपने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में दिखाई है, तो इन तीन केस में हम इसको फॉल्स डॉक्यूमेंट्स या फॉल्स एंट्री मान सकते हैं, मानेंगे। तो फॉल्स एंट्री तीन होंगी। पहला, फॉल्स डॉक्यूमेंट के थ्रू, यानी कि फेक Invoice. नंबर टू, किसी भी पर्सन से रिसीट करना गुड्स दिखाना, रिसीट करते हुए दिखाना, या सप्लाई ऑफ, uh, सर्विसेज को रिसीट करते हुए दिखाना, या सप्लाई ऑफ गुड्स को देते हुए दिखाना, या सप्लाई ऑफ सर्विसेज को देते हुए दिखाना, आउटवर्ड एंड इनवर्ड जो, जो भी चीज हो, लेकिन एक्चुअल में ना दी गई सर्विसेज, ना ली गई सर्विसेज, ना सामान दिया गया, ना लिया गया, कुछ भी हो सकता है, वो भी फॉल्स एंट्री के केस में आएगा। तीसरा कि हमने किसी ऐसे पर्सन से सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज दिखाई दी या ली, रिसीट करना या प्रोवाइड करना, जो पर्सन एग्जिस्ट करता ही नहीं है। तो अगर इन तीन केसेस में आपकी कोई एंट्री आती है तो वो फॉल्स एंट्री कहलाई जाएगी, फॉल्सिफाइड एंट्री कहलाई जाएगी और उस एंट्री के बराबर की पेनल्टी आपके ऊपर इंपोज की जाएगी। नेक्स्ट सेशन में हम आपके साथ फिर मिलेंगे किसी इंपॉर्टेंट सेशन, किसी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट और किसी इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तब तक के लिए tata and bye bye, thank you.